मेडिकल अबॉर्शन कराने के बाद कुछ प्रोडक्ट अगर अंदर रह गया है तो उसके बाद हमको क्या करना चाहिए, और प्रोडक्ट अंदर रह गया यानी कि प्रेगनेंसी मटेरियल अंदर रह गया है, इसका पता हमें कैसे चलेगा, इस बारे में भी हम बात करेंगे। लास्ट तक वीडियो जरूर देखें, काफ़ी ज़्यादा इस तरह के आप लोगों के सवाल भी आते हैं, तो अगर आप पूरी वीडियो देखेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प इस वीडियो से आपको मिलने वाली है। ज़्यादा वीडियोस देखने की आवश्यकता आपको नहीं पड़ेगी। जी हाँ, तो देखिए, अगर आपने मेडिकल अबॉर्शन किया है, कोई भी किट ली है, एम टी पी किट आपने ली है, उसके बाद आपका अबॉर्शन आप सोच रही हैं हो गया है, लेकिन उसके बाद क्या हो रहा है कि आपको जैसे ब्लीडिंग हुई, आपने किट लिया, आपको ब्लीडिंग हुई, दस बारह दिन ब्लीडिंग चली या फिर एक हफ्ते ब्लीडिंग चली, उसके बाद रुक गई। डॉक्टर तो आपको ये बोलेंगे, अगर आपने डॉक्टर से किट ली होगी, कि चौदहवें दिन पे आ जाइए और अल्ट्रासाउंड करवाइए और रिपोर्ट हमें दिखाइए, है ना। तो अगर आप नहीं गई, घर बैठ गई और इसके बाद हुआ क्या कि आपको फिर से आपको दस दिन बाद फिर से ब्लीडिंग स्टार्ट हो गई, या फिर आपको येलोइश डिस्चार्ज हो रहा है और काफ़ी पेन भी हो रहा है और डिस्चार्ज में से काफ़ी फाउल स्मेल आ रही है आपको, है ना, और आपको पेन बना है अपने नीचे वाले एरिया में, पेट के निचले वाले एरिया में, या फिर आपको फीवर भी आ रहा है बार बार। तो ये सब लक्षण होते हैं कि आपको मतलब कोई प्रोडक्ट अंदर रह गया है या फिर आपको उसके वजह से फीवर आ रहा है। कोई प्रोडक्ट रहेगा अंदर, आप कोई भी एंटीबायोटिक नहीं ली तो आपको फीवर आ गया है इस वजह से, क्योंकि इन्फेक्शन जब बॉडी में आता है तो इससे आपको फीवर आता है। सबसे पहला लक्षण यही होता है। अब आप डॉक्टर के पास जाएंगे ट्रीटमेंट के लिए तो डॉक्टर वहाँ पे ज़रूर आपसे अल्ट्रासाउंड के लिए कहेंगे, ताकि ये पता चल सके कि आपका जो बच्चेदानी है वो साफ़ हो गई है या फिर नहीं हो गई है। तो इसलिए शुरुआत में ही ये सब लफड़े में आप ना पड़े, इसलिए चौदहवें दिन में आप अल्ट्रासाउंड जरूर करवा लें। इस पर ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा वीडियोस बनी हुई है, है ना। तो आपसे डॉक्टर बोलेंगे अल्ट्रासाउंड के लिए। अब उस अल्ट्रासाउंड में पता चल जाएगा कि आपको इन्फेक्शन डेवलप हुआ है, मटेरियल अंदर कितना रह गया है, मात्रा कितनी है, है ना। अगर थोड़ा बहुत है तो डॉक्टर ट्रीटमेंट देंगे, उसके बाद वो आपकी बच्चेदानी जो है वो क्लियर हो जाएगी और उसके साथ एंटीबायोटिक जो कि आपको इन्फेक्शन से भी बचाएगा, इन्फेक्शन आगे नहीं बढ़ पाएगा, क्योंकि बच्चेदानी में इन्फेक्शन जब ज़्यादा बढ़ जाता है तो इससे आगे चल के आपको प्रेगनेंसी लगने में भी दिक्कत होती है, है ना। तो ये इन्फेक्शन आगे ना बढ़े इसलिए समय पर ट्रीटमेंट लेना पड़ेगा। तो जब आप अल्ट्रासाउंड करवाती हैं तो वहाँ पे R P O C लिखा हुआ आता है ना, minimal R P O C या फिर इस तरीके से लिखा हुआ आता है, तो उसका मतलब ही होता है रिटेन्ड प्रोडक्ट ऑफ कंसेप्शन, है ना, कुछ कंसेप्शन का मटेरियल अंदर रह गया है। अब कुछ केस में वो ज़्यादा भी हो सकता है, अगर आपने अपने मन से ले ली है टैबलेट को, सही तरीके से नहीं ली है, है ना, तो उससे भी आपको प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसमें अल्ट्रासाउंड में आपको पता चल जाता है कि कितना मटेरियल अंदर रहा है, फिर डॉक्टर उसी के अकॉर्डिंग ट्रीटमेंट आपको देते हैं, या फिर डॉक्टर को ऐसा लगता है कि ये ट्रीटमेंट से यानी कि दवाइयों से नहीं साफ होगा तो वहाँ पे डी एन सी यानी कि सर्जिकल अबॉर्शन भी किया जाता है।
यानी कि औजारों के माध्यम से आपकी बच्चेदानी को साफ किया जाता है, जो भी मटेरियल है, कचरा है, उसको निकाला जाता है, और जिससे कि आपको उसके बाद आपको इन्फेक्शन होने के चांस नहीं रहते हैं और Period भी उसके बाद रेगुलर हो जाते हैं, कोई भी इन्फेक्शन आगे चल के डेवलप नहीं होता है। तो ये चीज़ें तब पता चलेंगी जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे, प्रॉपर ट्रीटमेंट लेंगे या फिर समय पे अल्ट्रासाउंड जब डॉक्टर ने कहा है तब करवाएंगे, है ना। तो डॉक्टर जो महिला होती है वो ये चीज़ें नेग्लेक्ट कर देती है या फिर अवेयरनेस अवेयर नहीं होती है महिला या नॉलेज नहीं होता है महिला को। तो प्लीज़ आप डॉक्टर के पास जाइए, अल्ट्रासाउंड करवाइए जब भी आप Unwanted kit लेते हैं, तो ये समस्या आपको नहीं आएगी। और डॉक्टर के तरीके से ही लेंगे, डॉक्टर के बताए गए मेथड से लेंगे तो कभी भी इस तरह की प्रॉब्लम आपको आएगी ही नहीं कि आपका कुछ मटेरियल अंदर रह जाए फिर आपको हॉस्पिटल के चक्कर काटने पड़े। तो इसलिए मेरी ये वीडियो अवेयरनेस वाली होती है और जिससे कि आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिलती है, किसी से पूछने की आवश्यकता भी नहीं पड़ती। और कोई छोटी छोटी जो कॉमन प्रॉब्लम होती है ना, कॉमन चीज़ें होती हैं, उसको आप बड़ा लेके एकदम से स्ट्रेस में या फिर डिप्रेशन में जाने से भी बच जाते हैं, है ना। तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि आगे भी मैं इस तरह के हेल्पफुल वीडियो आप लोगों के लिए लाने वाली हूँ। तो कोई भी सवाल होंगे तो नीचे कमेंट में लिख दीजिए, ज़रूर मैं रिप्लाई दूंगी अगर आपका यूनिक सवाल होगा। और वैसे भी पूरा प्लेलिस्ट बना हुआ है इस टॉपिक से रिलेटेड। इसके अलावा कोई अदर परेशानी आपको है तो नीचे आप सवाल लिख सकते हैं कमेंट सेक्शन में। सोशल मीडिया फेसबुक पे भी हमें फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे भी आप अपने सवाल कर सकते हैं। तो फिर मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.